में है क्या, उसको पढ़ना है और बोल देना है वापस से, ठीक है ना। हम आते हैं किस पे, एंटोनिम्स में आते हैं। जो यहाँ पे एंटोनिम्स इसने पूछा, तो थोड़ा सा मैं पीडीएफ को लेस जूम करता हूँ क्लास और आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। देखिए पहले एंटोनिम्स का मतलब क्या होता है, जैसे मान लीजिए एंटोनिम्स जो होता है वो अपोजिट वर्ड कहलाता है। तो हमको पता है अपोजिट वर्ड्स लिखना है, तो सक्सेस का हमारा अपोजिट वर्ड क्या हो जाएगा, फेलियर जो हमारा है सक्सेस का अपोजिट वर्ड हो जाएगा, ठीक है ना। स्टेल का हमारा अपोजिट वर्ड क्या हो जाएगा, फ्रेश। स्टेल मतलब होता है बासी, तो फ्रेश मतलब होता है बिल्कुल ताज़ा। होप का क्या होता है, होप मतलब आशा होती है, डिस्पेयर मतलब होता है निराशा। एंड का मतलब होता है कोई चीज़ ख़त्म हो जाना, और बिगेन का मतलब होता है कोई चीज़ शुरू होना, ठीक है। अब देखिए सैलो का मतलब होता है कोई चीज़, जैसे पानी कम होता है तो उसको सैलो बोल देते हैं, ज़्यादा गहरा नहीं होता। डीप का मतलब क्या होता है, बहुत ज़्यादा गहरा होना, ठीक है। अब आपको यहाँ पे बॉबल्स भरने हैं, उसने लिखा हुआ है fill in the blanks with the appropriate words. Appropriate words यहाँ आपको राइट करने हैं, ये आपकी बुक से ही लिए गए हैं, ठीक है ना। तो अब हम आगे इसकी बात करें, आप देखिए यहाँ पे तो ऑफन में हमारा O F T E N होता है, समझ रहे हैं ना। ये ई वाला जो पार्ट है इसको हम इस पर राइट कर देंगे, ठीक है, ओके। जैसे हमारा ये ऑफन वाला वर्ड है, आप इसको ध्यान से देखेंगे तो इसको हम ई को राइट कर सकते हैं, ठीक है। आप सेकंड में आ जाते हैं ब्लॉट। ब्लॉट क्या होती है, मिस्टेक कम जो होती है आपकी, तो ब्लॉट में हमारा ओ हमको मेंशन करना है, तो ब्लॉट में हम क्या कर देंगे, ओ को मेंशन कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या है, विश। विश मीन्स होता है इच्छा, तो डब्ल्यू I S H होता है विश, तो विश में हम इसको डाल देंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्या है, फॉरगिव। फॉरगिव मतलब किसी को माफ़ करना, तो फॉरगिव में भी आई आता है, तो यहाँ पे हम I mention कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट में हमारा क्या आता है क्लास, जैसे ये मिस्टेक है तो M I S T A K E, तो आई में हम क्या कर देंगे, इसको मेंशन करेंगे, ठीक है। चलिए, तो हमारे फर्स्ट वाले में क्या हो जाएगा, ऑफन में हमारा ई हो जाएगा, ब्लॉट में हमारा ओ हो जाएगा, फिर नेक्स्ट में हमारा विश में हमारा आई हो जाएगा, फॉरगिव में हमारा आई हो जाएगा, मिस्टेक में हमारा आई हो जाएगा, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है, find the word that rhyme with, मतलब आपको राइमिंग वर्ड बताने हैं, ठीक है। जो भी आपके राइमिंग वर्ड है वो आपको बताने हैं। अब देखिए राइमिंग वर्ड मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, ठीक है ना। साइन का जो हमारा राइमिंग वर्ड हो जाएगा, जो यहाँ पे साइन लिखा हुआ है उसका हमारा राइमिंग वर्ड हो जाएगा वाइन, ठीक है। थ्रू का हमारा राइमिंग वर्ड क्या हो जाएगा, यहाँ पे हमारा न्यू, ठीक है। स्टार्ट it का राइमिंग वर्ड क्या हो जाएगा, स्टार्ट it का क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे, यहाँ आपका हार्ट हो जाएगा, ठीक है। स्टार्ट का हार्ट हो जाएगा ना, बस इतना ही करना है। बिगनिंग का हमारा क्या हो जाएगा, बिगनिंग का हमारा क्या हो जाएगा, बिनिंग हो जाएगा, ठीक है। ये स्टार्ट it नहीं है क्लास, बस स्टार्ट है, ठीक है ना। स्टार्ट का हार्ट कर देना है, ठीक है। ये आपके इसके आंसर्स रहेंगे। चलिए अब क्वेश्चन आंसर्स पे देख लेते हैं क्लास। क्वेश्चन आंसर्स क्या बोल रहा है, कंप्रीहेंशन में हमारे क्वेश्चन आंसर्स आते हैं। तो एट्थ क्लास के जो फर्स्ट चैप्टर के जो भी क्वेश्चन आंसर्स हैं उसको हम देख लेते हैं, ठीक है।
चलिए फर्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है, why do wish for another chance, हमें एक और मौके की तलाश क्यों रहती है। We wish for another chance to change our failure into the winning, हमें एक मौके की हमेशा तलाश इसलिए रहती है कि जो भी हमारा फेलियर था उसको हम किस में बदल दें, अपनी विनिंग में बदल दें। हिंदी भी लिखा हुआ है, प्रोनाउंसिएशन भी लिखा हुआ है, जिससे आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए सेकंड क्वेश्चन को देख लेते हैं class. What does it take to make a brand new start, ठीक है ना, क्या लगता है एक ब्रांड न्यू स्टार्ट को शुरू करने में। सो, इसमें इसका आंसर क्या हो जाएगा, it only takes a deep desire, ठीक है ना। वो कहता है कि एक गहरी मन की शक्ति होनी चाहिए, बाकी आप कोई भी काम को कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारा क्या बोल रहा है क्लास, थर्ड को चेक कर लेते हैं। What does the poet mean by adding a little sunshine to the world, थोड़ा सा सनशाइन ऐड करने के लिए इसका क्या मतलब निकल के आ रहा है, ठीक है ना, पोएम में। The poet mean to make our life better, poet का मतलब ये है कि अपनी लाइफ को बेटर बनाओ and become something in this world, और कुछ इस दुनिया में आप बन जाओ, ठीक है, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाएं, इसका मतलब ये है। चलिए क्वेश्चन नंबर डी क्या है क्लास, ये क्वेश्चंस आप अपने कॉपी पे भी लिख सकते हैं, आपके टीचर्स आपके यहीं से क्वेश्चंस करवाते हैं। Why should we never give up in despair, हमें कभी भी निराशा में गिव अप क्यों नहीं करना चाहिए, मतलब हाँ ये उम्मीद क्यों नहीं छोड़ देनी चाहिए। We should never give up in despair, हमें निराशा में कभी भी गिव अप इसलिए नहीं करना चाहिए, there is always tomorrow to start a new, हमेशा एक नया कल होता है जिसमें आप एक नई शुरुआत कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं class. What should we do, what should we hope for our failure, हम क्या बोल रहा है कि हमें अपने भविष्य के बारे में क्या उम्मीद रखनी चाहिए, ठीक है ना, सॉरी फ्यूचर है क्लास, मैंने इसको फेलियर पढ़ दिया, ठीक है ना, ये क्या है, फ्यूचर है। We should hope for starting a new and winning in the future, ठीक है ना। We should hope for starting a new, हमें हमेशा ये रखना चाहिए कि हम एक नई शुरुआत करेंगे, ये उम्मीद रखनी चाहिए, और विनिंग इन द फ्यूचर, और फ्यूचर में हम क्या करेंगे, जीत को हासिल करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, मैच द फॉलोइंग है आपका। तो मैच द फॉलोइंग का आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट वाला जो आपको मैच द फॉलोइंग है आप ये देखिए, उसका कौन सा आंसर हो जाएगा आपका, उसका आंसर हो जाएगा आवर मिस्टेक, ठीक है। सेकंड वाला जो हमारा क्वेश्चन है उसका हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड वाले मैच द फॉलोइंग का, उसका हो जाएगा अ डीप डिजायर। थर्ड वाले का हो जाएगा, थर्ड वाला जो हमारा है सी नंबर है उसका हो जाएगा सनशाइन, और फोर्थ नंबर का क्या हो जाएगा हमारा इन डिस्पेयर, ओके।
अब आते हैं किस पे, चलिए ये आपका एक यहाँ पे पैसेज लिखा हुआ है, मैं देख लेता हूँ। पैसेज आपके बुक में लिखा हुआ है और इसके आपको आंसर्स करने हैं, ठीक है ना। पैसेज ही है, एक बार रीड कर लेते हैं। हाँ, रीड द पैसेज, पैसेज यहाँ पे कॉपी नहीं है, लिखा नहीं हुआ है। आपको क्या करना है, पैसेज आपको बुक से देख लेना है, मैंने आंसर यहाँ पे बता रखे हैं, आप उसको देख लीजिए। What was the challenge, challenge क्या था? The challenge was who could fly higher, कौन है जो सबसे ऊंचा पड़ सक-, उड़ सकता है, while carrying sacks of same size, मतलब जो सेम साइज की बोरियां लेके, सैक्स मतलब एक तरीके का बोरी में जो सामान भरा रहता है वो लेके कौन है जो कि बराबर समय तक, ज़्यादा समय तक उड़ सकता है, ठीक है। ये हमारा क्या था, चैलेंज। देखिए चुनौती यह थी कि बराबर आकार की बोरी लेकर कौन ज़्यादा आसमान में उड़ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे what was there in the first crow sacks. First crow के जो बोरी थी उसमें क्या था, ठीक है ना। There was cotton in the first crow sacks. First crow के जो सैक्स थी उसमें क्या था, कॉटन था। कॉटन मतलब, कॉटन मतलब क्या होता है, रुई, ठीक है ना। थर्ड वाला क्वेश्चन को देख लेते हैं। What was there in the second crow's sacks, जो दूसरा क्रो था उसकी बोरी में क्या था। There was salt in the second crow sacks. Salt था किसके, सेकेंड क्रो के सैक्स पे, मतलब बोरी, दूसरा जो वो कौवा था उसके बोरी में क्या था, नमक था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हु वॉज एक्सपेक्टिंग रेन, कौन जो है रेन के लिए मना रहा था। The second crow was expecting rain. Second crow जो था वो माना रहा, बोल रहा था कि रेन हो जाए, उम्मीद कर रहा था, ठीक है ना। हु वॉज डिफीटेड, कौन हार गया, ठीक है ना। The first crow was defeated, जो पहला कौवा था वो हार गया, ठीक है ना। आओ लिखे में देख लेते हैं क्या है इसमें class. Write a paragraph, write a paragraph on a night before the examination. एक, एक दिन, एक रात पहले एग्जामिनेशन के बारे में आपको लिखना है और उसके बारे में क्या करना है, आपको राइट करके बताना है, ठीक है। तो देखिए ये उसी के बारे में मैं आपको बता देता हूँ, ये लिखा हुआ है, आप इसको राइट कर लीजिएगा, ठीक है ना। मैं धीरे धीरे स्क्रॉल कर रहा हूँ क्योंकि एक एक चीज़ को अब इसी को सारा रीड करते में कोई मतलब नहीं है। कहेंगे तो मैं रीड करके आपको बता दूंगा। अगर आपको डाउट लगता है कि नहीं सर ये वाला क्वेश्चन बता दीजिए तो आप मेरे को कमेंट करिएगा, मैं आपको ये रीड करके बता दूंगा, ठीक है ना। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मैं आपको ये लेस जूम करके बता देता हूँ, तो ये एक बार में आ जाएगा। ये देखिए, इसका स्क्रीनशॉट लेके आप राइट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, A number has been given to each letter, number जो है गिवन है किसमें, each letter of the alphabet of the table below, जो टेबल दी हुई है। Read the table and decode the message, table को रीड करना है और आपको मैसेज को डिकोड करना है, ठीक है। ये आप खुद से कर सकते हैं। ये देखिए आपके यहाँ पे वर्ड मीनिंग लिखी हुई है, आप इसको क्या करिएगा, वर्ड मीनिंग को राइट कर लीजिएगा। पूरी की पूरी वर्ड मीनिंग है जैसे कि जो आपको बुक से रिलेटेड है। विश मीन्स क्या होता है, इच्छा। अनदर मीन्स होता है एक और, ठीक है ना। और चांस मीन्स क्या होता है, मौका, अवसर, ठीक है ना। फ्रेश मतलब नई शुरुआत, बिगनिंग का मतलब होता है नई शुरुआत, सॉरी फ्रेश मतलब ताज़ी, और बिगनिंग का मतलब होता है शुरुआत या प्रारंभ। ब्लॉट आउट क्या होता है, ब्लॉट आउट मतलब गलती जो भी है आपकी वो सुधारना होता है, ब्लॉट आउट। मिस्टेक क्या होती हैं, गलतियां होती हैं आपकी। फेलियर क्या होता है आपका, असफलता कहलाता है। डिज़ायर क्या होती है आपकी, इच्छा कहलाती है, ठीक है। सनशाइन आपका क्या कहलाता है, धूप कहलाता है, ठीक है। कुछ और वर्ड्स हैं आप देख लीजिए यहाँ पे। गिव अप क्या होता है, छोड़ना होता है। डिस्पेयर क्या होता है, निराशा होती है, ठीक है। होप क्या होता है, आपकी आशा होती है। ऑफन मतलब होता है अक्सर। ब्रांड न्यू स्टार्ट मतलब एक नई शुरुआत करना। डीप मतलब होता है गहरी। हार्ट मीन्स क्या होता है, दिल होता है आपका। बेटर क्या होता है, बेहतर होता है। बर्ड मीन्स क्या होता है आपका, जगत, दुनिया होता है। थ्रू मीन्स क्या होता है, पार होना। और स्टार्टिंग मीन्स होता है शुरू करना। उम्मीद करता हूँ क्लास कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो मेरे चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। अगर मुझे इस वीडियो पे अच्छा रिस्पांस मिलता है तो मैं इस Class 8th के सारे चैप्टर्स आपके लिए अपलोड करूँगा with the proper solution. Thanks for watching. I will meet you on the next video. Okay.